नमस्कार, देस इस कनिश्क चौदरी, ओशो बोलते हैं, हैस्टेक से लिए जिसमें ओशो के बारे हम बात करते हैं, आज से दो या दी महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, जिसमें बताया था कि ओशो ने एक टेकनीक बताई है ऐसी जिससे आप अपने सपनों को, अप को ज्यादा बड़ा रखा है, दिमाग को पीछे ही रखा है, तो उनकी ये मन की इस्थिति है, उसको समझने के लिए, मैंने एक टेकनीक आपको बताई थी, बहुत पहले वीडियो बनाई थी, उसको में टेस्क्रिप्सिन में डाल दूआ, वहां बताया था मैंने, कि आपको आप किस तरीके से होशो की जोगों टेकनीक है, उसमें था कि आपको रात को सोते हुए लंबी गहरी सांस, जब आप सब अपना फोन वगएरा रख चो को एक साइट, जब आप सोने को बिलकुल रेडी हो, आँखे बंद कर लिए, नीद आने लगे तो उस वक्त आपको अप जो मेरा मकसद है वो क्या है, उसको याद रखना है, मैं उन चीज को पिछले दुडाई महीने से लगातार प्रेक्टिस करूँ हो जब से मैं वो वीडियो देटी है, समझने कोश करी है, और उससे जो एक उर्जा मिल रही है, उन चीजों करनी की जो उर्जा मिल रही है, वह पिछले डाई महीने से मैं अपने अंदर चेंज देख पा रहा हूं, उस चीज को लगातार फॉलो कर रहा हूं, अच्छे वातावरण में रहने की कोशिश कर रहा हूं, अच्छी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहा हूं, और ओशो की बात यह सुनता रहता हूं हमेशा, मन की शक्ति को मन की अवाज को सुनने को उनोंने हमेशा प्रहनना दी है ना कि दिमाग की, दिमाग तो चेंज भी हो सकता है कभी लेकिन मन जो अंदर से चीज है, उसे अगर आपने आत्मा में बिठाली तो निकालना बहुत डिफिकल्ट पढ़ जाता है और उस चीज को पा आपको पूरे दिन वो चीज चलाईगी और जो आप करना चाहते हैं उसकी तरफ कितने पढ़िया से आप चलेंगे, यह चीज फॉलो करके देखेंगा, सिर्फ सुनने में तो हवाई हवाई बात लगेंगी आपको यह लेकिना कर जब आप इनको करोगे, जब आप इनको पॉजिटिव एनर्जी के साथ रहिए, पॉजिटिव सकारात्मा कूर्जा के साथ बने रहिए और अपने अचीवमेंट्स, अपनी जिन्दियें आपको चीजे पानी है, उनकी और बढ़ते रहिए, बहुत अच्छी एनर्जी के साथ, धन्यवाद, फिर मिलते हैं लिए व